दोस्तों नमस्कार, स्वागत है आप सभी का Pkeducationcore पर। आज हम देखेंगे संसद का सचिवालय। इससे पहले मैंने पार्लियामेंट से संबंधित जितने भी क्वेश्चंस हैं उन सबको लेते हुए पूरे पूरे टॉपिक डिस्कस किए हुए हैं। तो जिन लोगों ने उन वीडियोस को नहीं देखा है जाकर वहां पर देखें तो आपको ये टॉपिक आसानी से और समझ में आ जाएगा। तो चलिए हम शुरू करते हैं और देखते हैं संसद के सचिवालय के बारे में। देखिए, ये कह रहे हैं कि जो संसद का सचिवालय है, संसद के दोनों सदनों का पृथक सचिवालय स्टाफ होता है। जो दोनों सदन हैं कौन-कौन से होते हैं? Rajya Sabha और Lok Sabha. तो दोनों सदनों में जो सचिव, जो पृथक पृथक अलग-अलग क्या है, सचिवालय का स्टाफ होता है। यद्यपि इनमें से कुछ पद दोनों सदनों के लिए समान होते हैं। उनकी भर्ती एवं शर्तें संसद द्वारा क्या की जाती हैं, निर्धारित की जाती हैं। दोनों सदनों के जो सचिवालय हैं उनका मुखिया क्या होता है? उनका मुखिया जो होता है वो होता है महासचिव। यह स्थायी अधिकारी होता है और उसकी नियुक्ति सदन का अधिकारी ही करता है। अब थोड़ा इनको डिटेल में जानते हैं कि क्या-क्या है। अगर हम बात करेंगे संसद में नेता के बारे में, तो संसद में जो नेता होता है, लीडर ऑफ हाउस की अगर हम बात करते हैं तो देखते हैं सदन का नेता कौन होता है। अगर आपको सिंपल सी एक भाषा में समझाऊं तो कौन होता है? प्रधानमंत्री। लेकिन उसके साथ एक शर्त है कि उसे Lok Sabha का सदस्य या Lok Sabha का सदस्य होना ही अनिवार्य है। सदन का नेता Lok Sabha के नियमों के तहत अगर देखा जाए तो सदन का नेता होता है, उसका मतलब होता है प्रधानमंत्री। अगर आपसे क्वेश्चन में ये पूछा जाता है कि सदन का नेता का क्या मतलब है, तो सदन के नेता का मतलब होता है प्रधानमंत्री। लेकिन अब इसमें एक छोटी सी कंडीशन ये है, अगर आपको स्टेटमेंट में क्वेश्चन ऐसा पूछा जाएगा तो आपको थोड़ा सा यहाँ पर दिमाग लगाना पड़ेगा। अगर वह Lok Sabha का सदस्य है तो, या फिर क्या होता है कि प्रधानमंत्री के द्वारा ही सदन का नेता के रूप में कोई व्यक्ति को मंत्री जो Lok Sabha का सदस्य है, मतलब आप एक सीधी सी बात समझिए कि अगर जो सदन का नेता है वो प्रधानमंत्री होगा, या फिर प्रधानमंत्री अगर Lok Sabha का सदस्य नहीं है, rajya Sabha से अगर सदस्य है, तो वो अपने मंत्रियों में से उस व्यक्ति को सदन का नेता चुन देगा या बना देगा जो Lok Sabha का सदस्य होगा। तो मोटी-मोटी बात आपको क्या समझ में आई कि सदन में बात करी जा रही Lok Sabha का सदस्य होना अनिवार्य है, किसको? सदन के नेता के लिए। Rajya Sabha में भी एक सदन का नेता होता है, वह मंत्री होता है और Rajya Sabha का सदस्य भी, जिसे प्रधानमंत्री द्वारा क्या किया जाता है, मनोनीत किया जाता है। यह संसदीय कार्य निष्पादन के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है, मतलब सदन में जो कार्य होते हैं उनके कार्य के लिए एक महत्वपूर्ण रोल है।
और उसे उपनेता मनोनीत करने का भी अधिकार होता है। ये एक तरीके का क्या है कि किस तरीके से संसद में काम चलेंगे, तो एक कैटेगरीज डिफाइन करी जाती हैं कि संसद के लिए काम करना ताकि आसान हो। इसी तरह का कार्यकारी अमेरिका में भी होता है, जिसे बहुमत के नेता के रूप में जाना जाता है। अब अगर देखें विपक्ष का नेता, विपक्ष का नेता क्या होता है? होता है Leader of Opposition. अगर बात करें संसद के दोनों सदनों में एक विपक्ष का भी नेता होता है, एक एक विपक्ष के नेता की बात करी जा रही है। विपक्ष में सबसे बड़ी पार्टी के सदस्य जो होते हैं, तो कुल सदस्यों के दसवें हिस्से, मतलब अगर बात करी जाए सौ हैं तो कितना हो, दसवां हिस्सा, मतलब एक बटे दस तो लोग होना ही चाहिए कि करीब होना चाहिए, तभी विपक्ष के नेता का पद मिलता है। इतनी संख्या पर ही उसको विपक्ष का नेता के रूप में मान्यता मिल सकती है। संसदीय व्यवस्था में विपक्ष का नेता महत्वपूर्ण भूमिका वाला होता है। उसका मुख्य काम क्या होता है? जो होता है सरकार के कार्यों की उचित आलोचना एवं वैकल्पिक सरकार की व्यवस्था करना। देखिए इसको आप थोड़ा सा समझिए, जो विपक्ष का नेता है, विपक्ष इस समय की अगर हम बात करें तो कहने की बात है विपक्ष मजबूत नहीं है। अगर हम पहली सरकारों की बात करें, अगर विपक्ष मजबूत होता है तो वो हमेशा क्या रहता है कि जो सत्ता में सरकार है उसको किसी तरीके से हटाना या उसके जो काम है उनकी आलोचना करना, जो नीति नीति के निर्णय लिए जाते हैं या कार्यान्वयन है उनके बारे में क्या करना, आलोचना करना और क्या करना, एक वैकल्पिक जो प्रधानमंत्री है या वैकल्पिक जो सत्ता है उसकी क्या करना, एक व्यवस्था करना कि संसदीय व्यवस्था में विपक्ष का नेता का महत्वपूर्ण काम यही होता है। ये हमारे constitution में लिखा गया है कि विपक्ष में जो बैठता है, मूल constitution में नहीं था, उसके बाद से ये चीजें आई, आगे भी देखते हैं। तो उसके बाद से जब आई, विपक्ष होना बहुत ही ज्यादा आवश्यक है। अदरवाइज क्या होगा, सरकारें निरंकुश हो जाएंगी। अगर किसी भी सरकार, सपोज करिए कोई ए सरकार है और ये बी सरकार है, ए सरकार सारे के सारे काम अपने हिसाब से कर रही है और यहाँ पर कोई भी इसकी नीतियों के लिए प्रश्न चिन्ह लगाने वाला अगर नहीं है तो क्या होगा, ये जनता पर क्या निरंकुशता को बढ़ावा देगी। और जहां निरंकुश सरकार होती है फिर वहां लोकतंत्र की जड़ें कमजोर होने लगती हैं। इसीलिए विपक्ष का होना बहुत ही ज्यादा आवश्यक है। बिना विपक्ष के लोकतंत्र की जड़ें बहुत ज्यादा खराब हो जाती हैं या फिर लोकतंत्र नहीं टिक सकता है। तो उसका मुख्य कार्य सरकार की उचित कार्यों की आलोचना, कार्यों की उचित आलोचना एवं वैकल्पिक सरकार की व्यवस्था करना। देखिए बात करी जा रही है उचित आलोचना करना, जो कि हम आज की सरकारों में देखते हैं उचित और अनुचित कुछ नहीं होता, सीधे आरोप प्रत्यारोप लगते हैं। तो इसलिए Lok Sabha एवं rajya sabha में विपक्ष के नेता को 1977 में जगह मिली थी, मतलब 1977 से ये चीज शुरुआत की गई थी।
उसे वेतन, भत्ते तथा सुविधाएं कैबिनेट मंत्री की तरह ही मिलती हैं। मैंने कैबिनेट मंत्री के बारे में पूरा आपको पिछले वीडियोस में बताया है, तो अब मैं यहाँ पर डिस्कस नहीं करूंगी। 1965 में पहली बार विपक्ष के नेता को मान्यता मिली थी। 1965 में अगर बात करी जाए आपसे कि विपक्ष के नेता को मान्यता कब मिली थी, तो ये मिली थी 1965 में। अक्सर कर ऐसे क्वेश्चन यूपी में, एमपी में और अगर और स्टेट पीएससी में पूछ लिए जाते हैं, लेकिन UPSC जब पूछेगा तो वह स्टेटमेंट के तौर पर पूछ सकता है। वो हो सकता है आपसे यही पूछ ले कि 1965 में पहली बार विपक्ष के नेता को मान्यता नहीं मिली थी, उसे मिली थी 1997 में। तो आपको अगर चीज़ें डीप में पता होंगी तो आप बता पाएंगे कि 1965 में पहली बार विपक्ष का नेता बन, मतलब मान्यता उनको मिली थी। इस तरह के कार्य करने वाले को अमेरिका में अल्पसंख्यक का नेता कहा जाता है। सीधी सी बात है, अल्पसंख्यक जो बहुमत में सरकार होगी उससे सरकार बनी हुई है, तो अल्प अल्पसंख्यक की सरकार या नेता इसको कहा जाएगा। अब देखते हैं ब्रिटिश राजनीतिक व्यवस्था में एक अनोखी संस्था है, कौन सी है, जिसे शैडो कैबिनेट के नाम से भी हम जानते हैं। शैडो कैबिनेट एक छोटे सा मंत्रिमंडल होता है, उसको शैडो कैबिनेट कहा जाता है। इसे विपक्षी दलों द्वारा सरकार के साथ तुलना के लिए बनाया जाता है। जो विपक्ष में सरकार होगी उसकी तुलना किससे करी जाएगी, जो सत्ता में सरकार होती है उससे, और अपने सदस्यों को भविष्य के मंत्रियों के तौर पर तैयार किया जाता है। सपोज करिए कोई ए है, अब इसके लिए और बी है, तो इसके द्वारा ये शैडो कैबिनेट तैयार करी जाएगी। अगर ये पावर में है तो इसके द्वारा एक कैबिनेट तैयार करी जाएगी। इसमें प्रत्येक कैबिनेट मंत्री के लिए विपक्ष का शैडो कैबिनेट होता है। शैडो कैबिनेट सरकार परिवर्तन होने पर वैकल्पिक कैबिनेट मुहैया कराता है। मतलब अगर सत्ता बदलती है तो क्या होता है, सत्ता में दूसरा कैबिनेट आ जाएगा। इसलिए आइवर जेनिंग्स ने विपक्ष के नेता को वैकल्पिक प्रधानमंत्री कहा है। अगर शैडो कैबिनेट की बात करें और इसमें जो मंत्री होते हैं तो जो इस तरीके से है तो क्या है, इन्होंने कहा कि वैकल्पिक प्रधानमंत्री भी इसको कहा जा सकता है। वह मंत्री के स्तर का होता है जिसे सरकार वेतन देती है। तो ये कितने महत्वपूर्ण फैक्ट हैं। संसद जब हम पार्लियामेंट पढ़ रहे हैं, ये काफ़ी बड़ा चैप्टर है, इसमें बहुत सारे प्रावधान हैं, इसीलिए मैं टॉपिक छोटे-छोटे करके सारे उठा रही हूँ ताकि आपको अगर पॉलिटी आप तैयार करें, अगर आपने अच्छे से इस वीडियो को पढ़ लिया और समझ लिया और आपने नोट्स बना लिए तो मैं दावा करती हूँ कि आपके बहुत सारे क्वेश्चंस ऐसे ही कंप्लीट हो जाएंगे, एक भी क्वेश्चन आपका नहीं छूटेगा। अगर आप चाहते हैं ट्राई करना तो आप वीडियो को पढ़ें, उसके बाद आप घटना चक्र उठाएं और क्वेश्चन आंसर को सॉल्व करें, या फिर आप UPSC के क्वेश्चंस देखें। जब भी कोई टॉपिक कंप्लीट करें तो मेरी आपसे रिक्वेस्ट है कि आप क्वेश्चन आंसर ज़रूर लगाएं। बिना क्वेश्चन आंसर लगाए हुए आप अपनी नॉलेज को जज नहीं कर पाएंगे। अब देखते हैं अगर हम बात करें व्हिप की, व्हिप क्या होता है, इसे थोड़ा सा टर्म टफ है, मुझे इसका इंग्लिश नहीं पता, मैं बता रही हूँ आपको। यद्यपि सदन में नेता एवं विपक्ष के नेता का पद संविधान में उल्लिखित नहीं है, फिर भी इसे सदन के नियमों एवं संसदीय संविधि में क्रमशः उल्लिखित किया गया है। ये क्या होता है मैं आपको एक जनरली बताती हूँ। जैसे कोई सदन है, सदन में एक ऐसा व्यक्ति होगा, पार्टी ए है और पार्टी बी है, तो जो व्हिप होगा या एक व्यक्ति होगा या नेता होगा, ये क्या करेगा, अपने जितने भी इसके व्यक्ति हैं जो सदन में उपस्थित है या सदन के सदस्य हैं, वो सब क्या करता है, उनको ये अनुशासन में रखता है। उन सभी को, मुझे इसका एग्जैक्ट इंग्लिश बिल्कुल याद नहीं आ रहा इस टाइम पे, तो ये उसको सदन में रखता है, सबको अपने पावर में रखता है और उसी के अकॉर्डिंग ताकि संसद में अनुशासनहीनता ना हो, मतलब अनुशासन बना रहे। दूसरी ओर व्हिप कार्यालय का उल्लेख ना तो भारत के संविधान में, अब कहीं आपसे ये पूछ लिया जाए कि व्हिप क्या है, तो व्हिप का जो कार्यालय है या इसके बारे में कोई भी उल्लेख इसका संविधान में नहीं किया गया है और ना ही संसद के नियमों में किया गया। लेकिन जो संसदीय संविधि है इसमें अगर देखा जाए, संसदीय सरकार है उसमें ये परंपराओं पर आधारित है, मतलब पहले से ब्रिटिश सरकार से चला आ रहा है तो इसको आगे फॉलो कर लिया गया, क्योंकि हो सकता है ये संसद की कार्यवाहियों में मदद करता हो या अच्छे से अनुशासनहीनता जो है उसको रोक पाता हो, तो उन चीज़ों के लिए वे गठित करी जाती है या व्हिप कार्यालय होता है। प्रत्येक राजनीतिक दल का हो, चाहे वह सत्ता में हो या फिर विपक्ष में हो, संसद में अपना व्हिप होता है। उसे राजनीतिक दल द्वारा सदन में सहायक नेता के रूप में नियुक्त किया जाता है। मतलब अब आपको यहाँ पर समझ में आ रहा हो कि एक सहायक नेता होता है, व्हिप होता है, वो उसको नियुक्त करा जाता है। उसे राजनीतिक दल द्वारा सदन के सहायक नेता के रूप में नियुक्त किया जाता है। उसकी जिम्मेदारी होती है कि वह अपनी पार्टी के नेताओं की बड़ी संख्या में सदन में उपस्थित रखे और उसे संबंधित मुद्दे के विपक्ष या पार्टी के खिलाफ का सहयोग करे, मतलब जो भी है उस हिसाब से उसके लिए काम बताता है। As a class monitor type आप देख लीजिए कि ज़्यादा से ज़्यादा लोग उसमें उपस्थित रहें सदन में और कार्रवाइयों में भाग लें और मुद्दे संबंधित मुद्दे जो भी हैं, पक्ष में हो या खिलाफ पार्टी के हो, उनके इस बारे में सहयोग करें। अगर पक्ष में है तो पक्ष के लिए सहयोग करेगा और अगर विपक्ष का है तो विपक्ष के लिए सहयोग करेगा। वह संसद के सदस्यों के व्यवहार पर नजर रखता है। सदस्यों के लिए माना जाता है कि वे व्हिप के निर्देशों का पालन करेंगे, अन्यथा अनुशासनात्मक कार्रवाई उनके रूप में की जा सकती है। तो ये चीज है। अब देखते हैं sansad ke satr. संसद में तीन सत्र होते हैं, जैसा कि हम सभी जानते हैं। संसद का सत्र आहूत कौन करता है, मैं बहुत बार आपको बता चुकी हूँ, फिर भी मैं बता देती हूँ। सदन को राष्ट्रपति समय समय पर समन जारी करता है, तो सदन के जो सत्र होते हैं इनको राष्ट्रपति करता है। लेकिन संसद के दोनों सत्रों के बीच अधिकतम छह माह का अंतराल से ज्यादा नहीं होना चाहिए। ये कई बार एग्जाम में यहाँ से पूछा गया है। दूसरे शब्दों में संसद को कम से कम वर्ष में दो बार तो मिलना ही चाहिए। सामान्यतः वर्ष में तीन सत्र होते हैं। कौन-कौन से सत्र होते हैं? एक होता है बजट सत्र जो फरवरी से लेकर मई के बीच होता है। दूसरा होता है मानसून सत्र जुलाई से लेकर सितंबर तक। तीसरा होता है शीतकालीन सत्र नवंबर से लेकर दिसंबर तक।
संसद का प्रथम सत्र जो सत्र होता है, प्रथम बैठक से लेके सत्रावसान, मतलब प्रथम बैठक से लेकर जब तक सत्र खत्म होता है या Lok Sabha विघटन के मामले की अगर बात करी जाए तब तक की बात करी जा रही कि मध्य की अवधि का है, उसको हम क्या कहते हैं? संसद का प्रथम सत्र। अगर पूरा चल गया Lok Sabha पाँच साल तक, सॉरी पूरा चल गया सत्र तो वो माना जाएगा एक साल में कितने, तीन सत्र हो रहे हैं। अगर Lok Sabha बीच में विघटित हो जाती तो फिर एक अलग बात है, लेकिन उसके बीच की समयावधि को हम क्या कहते हैं? संसद का प्रथम सत्र। सत्र के दौरान संसद कार्यों के संचालन हेतु प्रत्येक दिन आहूत होता है। एक सत्र के सत्रावसान, एक सत्र के अत्रावसान दूसरे सत्र के प्रारंभ होने के मध्य की समय सीमा को अवकाश कहते हैं। मतलब एक दिन ये शुरू हुआ और अगले दिन तक के लिए है तो क्या है, ये क्या हो जाएगा, इसको हम अवकाश कहते हैं। स्थगन के बारे में अगर देखें, ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं या टर्म्स हैं जो constitution में दिए गए हैं, सदन में किस तरीके से डिफाइन करे जाते हैं और एग्जाम पे कई बार यहाँ से क्वेश्चंस उठते हैं। संसद के एक सत्र में काफ़ी बैठकें होती हैं। अब बैठकों में देखें, प्रत्येक बैठकों में दो सत्र होते हैं। सुबह की बैठक 11 से बजे से लेकर 1 बजे तक और दोपहर के भोजन के बाद 2 से लेकर 6 बजे तक होती है। संसद की बैठक को स्थगन या अनिश्चित काल के लिए स्थगन या फिर सत्रावसान या विघटन द्वारा समाप्त किया जा सकता है। सत्रावसान का मतलब होता है सत्र का खत्म हो जाना या फिर Lok Sabha है तो विघटित हो सकती है। स्थगन द्वारा बैठक के कार्यों को कुछ निश्चित समय, जो कुछ घंटे हो सकते हैं, दिन भी हो सकते हैं या सप्ताह भी हो सकते हैं, के लिए निलंबित भी किया जा सकता है। इसको हम क्या कहते हैं? स्थगन कहते हैं। कुछ समय के लिए रोक देना या फिर बहुत लंबे समय के लिए रोक देना, दिनों के लिए रोक देना, सप्ताहों के लिए रोक देना, इस तरीके का स्थगन है। अब अगर देखें स्थगन और सत्रावसान में क्या फर्क है, देखते हैं। यह सिर्फ एक बैठक को समाप्त करता है, ना कि पूरे सत्र को। स्थगन का मतलब है, और सत्रावसान का मतलब क्या होता है? पूरे बल्कि सदन के सत्र को समाप्त कर देता है। यह केवल एक बैठक को समाप्त नहीं करता, पूरे सत्र को समाप्त कर देता है। यह सदन के पीठासीन अधिकारी द्वारा किया जाता है। यह राष्ट्रपति द्वारा किया जा सकता है। जानते हैं हम कि Lok Sabha विघटित होती है तो राष्ट्रपति मंत्रिपरिषद से सलाह करके ही उसे विघटित कर देता है। यह किसी विधेयक या सदन में विचाराधीन काम पर असर नहीं डालता, क्योंकि काम दोबारा होने वाली बैठक में किया जा सकता है। लेकिन इसमें क्या है, यह भी किसी विधेयक पर प्रभाव नहीं डालता, लेकिन बचे हुए काम के लिए अगले सत्र में नया नोटिस देना पड़ता है। ब्रिटेन में सत्रावसान के कारण विधेयक या अन्य लंबित कार्य समाप्त माने जाते हैं। अब देखेंगे अगर हम अनिश्चित काल के लिए स्थगन, अनिश्चित काल के लिए स्थगन में क्या है देखते हैं। अनिश्चित काल के लिए अगर आपको वीडियो अच्छा लग रहा है तो प्लीज लाइक कर दें। अनिश्चित काल के लिए स्थगन का अभिप्राय होता है सदन को अनिश्चित काल के लिए स्थगित कर देना, मतलब कोई समय सीमा ही नहीं है कब तक के लिए इसे स्थगित कर दिया गया है। दूसरे शब्दों में कहें तो जब सदन को बिना यह बताए कि स्थगित कर दिया जाता है, कि अब उसे किस सदन, किस दिन आहूत किया जाएगा। मतलब अब स्थगन कर दिया गया और ये बताया ही नहीं गया कि कब दोबारा बुलाया जाएगा या कब दोबारा आहूत किया जाएगा। तो इसे हम कहते हैं अनिश्चितकालीन स्थगन। अनिश्चित काल के लिए स्थगन करने की शक्ति अध्यक्ष या सभापति के पास ही होती है। वह स्थगित दिन या समय से पहले भी सदन की बैठक को बुला सकता है। अगर स्थगन कर दिया गया उसके बाद भी वो इन्फॉर्मेशन देकर उनको बुला सकता है और आहूत कर सकता है। या अनिश्चित काल के लिए स्थगन के लिए, स्थगन के उपरांत भी किसी भी समय, मतलब ये पूरी पूरी पावर किसके पास है, अध्यक्ष के पास या सभापति के पास ये पावर होती है कि वो कब सदन को स्थगित कर रहे हैं, उससे पहले भी लोगों को इन्फॉर्म करके बुला सकते हैं या फिर बाद में भी स्थगन बता सकते हैं या फिर इसे स्थगित समय समय पर कर सकते हैं। अब देखिए सत्रावसान क्या होता है। सत्रावसान का मैं आपको बता चुकी हूँ, सत्र का खत्म हो जाना। पीठासीन अधिकारी अध्यक्ष या सभापति सदन को सत्र के पूर्ण होने पर अनिश्चित काल के लिए स्थगित करता है। इसके कुछ दिनों में ही राष्ट्रपति सदन सत्रावसान की अधिसूचना भी जारी कर देता है कि सत्र समाप्त हो गया। हालांकि राष्ट्रपति सत्र के दौरान भी सत्रावसान कर सकता है, ये काम करा जाता है Lok Sabha के टाइम पर। अब अगर विघटन की बात आती है, विघटन की बात Lok Sabha में ही आती है, rajya sabha में तो आती नहीं है। यह एक स्थायी सदन होने के कारण rajya sabha विघटित नहीं की जाती है। काफी इंपॉर्टेंट फैक्ट है ये। सिर्फ Lok Sabha का विघटन होता है। सत्रावसान के विपरीत विघटन जो होता है विद्यमान सभा में जीवन काल को समाप्त कर देता है। Lok Sabha अगर पांच साल के लिए चुनी गई है और दो साल में ही अगर विघटन हो गया इसका या सत्ता में सरकार गिर गई तो फिर क्या होगा, दोबारा Lok Sabha जब चुनकर आएगी, दोबारा चुनाव होंगे, तब फिर से नई साल, नई पांच साल के लिए बनाई जाएगी। पुनर्गठन के लिए चुनाव के बाद ही Lok Sabha को दो कारणों से विघटित किया जा सकता है। कैसा? स्वयं विघटित हो जाए या तो वो पांच साल में, जब इसके पांच वर्ष का कार्य पूरा हो जाए, वह काल पूरा हो जाए जब राष्ट्रीय आपातकाल के लिए एक समय के लिए इसे बढ़ा दिया गया हो। ये सारे के सारे पॉइंट्स मैंने बहुत डिटेल में डिस्कस किए हैं, इसलिए मैं यहाँ पर नहीं कर रही हूँ, तो आप पुरानी वीडियोस में जाकर देख सकते हैं। जब राष्ट्रपति सदन को विघटित करने का निर्णय ले लेता है, किन कंडीशन में निर्णय लेता है मैं ये बता चुकी हूँ। जिसे लेने के लिए वह प्राधिकृत है, मतलब उसके पास अधिकार है, अपनी सामान्य कालावधि से पूर्व सदन का विघटन अपरिवर्तनीय विघटन होता है, मतलब उसको कर दिया उसने विघटन तो वो विघटन हो जाएगा। जब Lok Sabha विघटित की जाती है तो इसके सारे कार्य जैसे कि विधेयक हो गया, प्रस्ताव हो गए, संकल्प नोटिस, याचिका आदि समाप्त हो जाते हैं। उन्हें नवगठित Lok Sabha में दोबारा लाना जरूरी होता है। यद्यपि जिन निलंबित विधेयकों और सभी निलंबित आश्वासनों जिनकी जांच सरकारी आश्वासनों संबंधी समिति द्वारा की जानी होती है, Lok Sabha के विघटन पर समाप्त नहीं होते हैं। अब वो कौन कौन से हैं जो Lok Sabha के विघटन पर भी समाप्त नहीं होते हैं? तो वो है समाप्त होने वाले, देखते हैं विधेयकों में कौन कौन से हैं। विचाराधीन विधेयक जो Lok Sabha में है, चाहे वह Lok Sabha में रखे गए हों या फिर rajya sabha द्वारा हस्तांतरित किए गए हों।
Lok Sabha में पारित किंतु rajya sabha में विचाराधीन विधेयक समाप्त हो जाते हैं। Lok Sabha में पारित हो गया हो लेकिन rajya sabha में विचाराधीन के लिए तो क्या हो गया, विधेयक समाप्त हो जाएगा। और क्या है, ऐसा विधेयक जो दोनों सदनों में असहमति के कारण पारित ना हुआ हो और राष्ट्रपति ने vightan होने से पूर्व दोनों सदनों की संयुक्त बैठक बुलाई हो, ये समाप्त नहीं होगा। अगर संयुक्त बैठक आहूत हो चुकी है तो फिर ये समाप्त नहीं होगा। ऐसा विधेयक जो rajya sabha में विचाराधीन हो लेकिन Lok Sabha द्वारा पारित ना हुआ हो, यह भी समाप्त नहीं होगा। ऐसा विधेयक दोनों सदनों द्वारा पारित हो, राष्ट्रपति की स्वीकृति के लिए विचाराधीन हो, यह भी समाप्त नहीं होगा। मतलब संयुक्त बैठक बुलाई गई हो, विचाराधीन राष्ट्रपति के लिए हो, तो ये समाप्त नहीं होगा। ऐसा विधेयक जो दोनों सदनों द्वारा पारित हो गया हो लेकिन राष्ट्रपति द्वारा पुनर्विचार के लिए लौटा दिया गया हो, यह भी समाप्त नहीं होगा। दोनों सदनों से पारित हो जाने के बाद विचाराधीन है, किसने, राष्ट्रपति ने मंत्रिपरिषद के लिए लौटाया है कि विचाराधीन है यह विधेयक, तो वह भी समाप्त नहीं होगा। ये पूरा वीडियो था जो मैंने आपको साथ बहुत सारे पॉइंट्स डिस्कस करे, विपक्ष का नेता और सदन का नेता, व्हिप के बारे में जितने महत्वपूर्ण टॉपिक थे सदन से संबंधित मैंने आपके साथ डिस्कस किए। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा है तो प्लीज़ Like करें, Share करें। अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को Subscribe नहीं किया है तो प्लीज़ Subscribe करें, बेल आइकन को प्रेस करें ताकि जब भी मैं कोई नया वीडियो डालूं आप हमेशा हमसे जुड़े रहें। अगले वीडियो में फिर मिलेंगे। बाय बाय दोस्तों, नमस्कार।